नमस्कार फ्रेंड स्वागत आप सभी का सौल से मिजरी से यूटूब चैनल में फ्रेंड्स इस वीडियो में प्रोनाउंस रेलेटेट एक प्रटिस एट लिया है इस प्रटिस एट में 30 कुशिन कवर करेंगे आप लोगों को जरूर बताना है कि आप लोगों ने 30 में से कितना स्कोर किया है और इसका जो PDF है आपको टेलेग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा तो टेलेग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है तो आप सभी लोग जो है टेलेग्राम को जोइन कर लिजिए तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं अगर चैनल पे पहले आप विजिट के चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें चलिए सुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि pronoun होता क्या है तो pronoun जो है अगर हम pronoun की definition के बारे में बात करें तो pronoun की जो definition होती है ये होती है pronoun is a word used in place of a noun मतलब कि pronoun वह शब्द है जो noun के स्थान पर प्रियोग किया जाता है तो ये जो है basic आपको पता होना चाहिए और हम जो है pronoun का use क्यों करते हैं अगर बात की जाए pronoun का use हम इसलिए करते हैं कि noun की जो पुन्रा ब्रती होती है उससे बचने के लिए हम pronoun का use करते हैं कि बारवार noun से बचने के लिए बारवार noun से बचने के लिए noun के स्थान पर हम pronoun का use करते हैं तो यह आपको basic पता होना चाहिए, तो चलिए अब practice at को शुरू करते हैं, सबसे पहला जो question है, question नमर बन, he gave me mangoes, full stop, blank, were ripe, तो इसमें आप लोग सोच लिजी, इसका right option क्या होगा, तो question नमर बन का right option, जो हो जाएगा, option D हो जाएगा, यहाँ पे जो mangoes दिया है, mangoes noun, noun की according, जो है mangoes noun की according, यहाँ पे जो pronoun आएगा, तो यहाँ पे mangoes जो है, यह दो से अधिक mangoes, mango की बात हो रही है, तो दो या दो से अधिक के लिए यहाँ पे जो है, pronoun जो भी use करेंगे, यह plural use करेंगे, और यहाँ पे बर्व भी जो है, plural दी है, और आगे जो है mangoes की, जो है quality के बारे में बात की गई है, क्योंकि जो आम है, यह पके हुए है, तो यहाँ पे जो है plural आएगा, क्योंकि यहाँ पे जो noun दिया है, mangoes, यह plural है, इसलिए जो pronoun आएगा, यह भी plural आएगा, तो आपको जब ये चीज पता होना चाहिए जब ऐसे नाउन जो दोनों जेंडर का उलेक करते हों जैसे masculine और feminine यहाँ पर student जो है यहाँ पर पता नहीं चल पा रहा है कि यह feminine है मतलब की महिला है यह फिर पुरुस है यह फिर masculine है तो यहाँ पर जो है आपको हमेशा यूज गरना है जब आपको यह confusion हो जैसे कुछ होते हैं जैसे जो है person, student, doctor, advocate, member, scientist होते हैं इसमें जो है हमेशा confusion रहता है कि यह पुरुस है यह फिर महिला है मतलब की masculine है यह फिर feminine है तो इसमें आपको हमेशा यूज गरना है जो हमेशा आगे जो pronoun यूज करना है यह हमेशा आपको जो है singular करना है और प्लस जो है masculine के according आपको जो है आगे pronoun यूज करना है जब आपको यह confusion हो कि वह masculine है यह फिर feminine है यहाँ पे मतलब पता नहीं चल पा रहा है कि वह boys है यह फिर girls है तो यहाँ पे जो है जब पता ना चले कि यह masculine है यह feminine तो आपको जो है हमेशा masculine मान के उसको आगे pronoun use करना है और pronoun जो भी use होगा यह singular होगा तो यहाँ पे जो है masculine मान के हमेशा इसको solve करेंगे तो यह आप याद रखें जब sentence में आपको each या फिर every आपको जब end से जुड़े होता तो आपको हमेशा जो भी बर्व लगानी है वो singular लगानी है और pronoun भी singular लगाना है और जब आपको यह पता ना चले कि वो जो है जो है जब आपको gender पता ना चले कि वो masculine है feminine है तो आपको हमेशा masculine मान के उसको solve करना है तो यहाँ पे masculine मान के तो हमने जो है यहाँ पे जो ह इसका C option correct हो जाएगा अगला जो कुछन है कुछ नमा थाइड जो है शिव is a good boy फुल स्टॉप ब्लेंक और बेज ब्लेंक टीचर्स तो यहाँ पे आप लोग सोच लिजी इसका right option क्या होगा तो यहाँ पे जो है यह शिव जो है सिव is a good boy मतलब सिव एक अच्छा लड़का है तो यहाँ पे लड़के के अकोर्डी यहाँ पे जो है ही आएगा और यहाँ पे जो है ही जो है ही जो जाएगा क्योंकि ही के अकोर्डी यहाँ पे ही जो जाएगा तो इसका जो है C option correct हो जाएगा अगला जो question number 4 Sheila is a very diligent full stop blank studies 8 hours a day तो इसमें आप लोग सोच लिजेश का right option क्या होगा तो यहाँ पे जो है Sheila की बात हो रही है तो Sheila जो है एक आपने आप में लड़की है तो लड़की के लिए हमेशा जो है आप she use करेंगे pronoun तो यहाँ पे जो है she हो जाएगा तो इसका जो है a option correct हो जाएगा आगला जो question है question number 5 every man and woman must do blank duty तो आप लोग इसमें socially जिसका right option क्या होगा तो इसका right option जो हो जाएगा option d हो जाएगा option d क्यों होगा तो मैं आपको बता दूँ जब दो noun जब दो singular noun end से जोड़े हैं जब दो singular noun end से जोड़े हैं तो आपको जो है दोनों से पहले या फिर each or every दिया हो या फिर किसी एक से पहले each or every दिया हो तो आगे जो भी आपको जो है जो pronoun लगाना है ये plural लगाना है और plural का आएगा जब जो आपको each or every से जो बाद में दिया है noun जो ये man दिया है और दूसरा woman दिया है जब आपको ये एक जो है masculine मिले और दूसरा जो है ये feminine मिले मतलब अलग-अलग gender के जब दो noun जब दो noun अलग-अलग gender के singular हो और जो है end से जोड़े है और दोनों के किसी एक से पहले each or every दिया है ये फिर दोनों से पहले each or every दिया है तो आपको जो भी आगे बरव आएगी और जो भी pronoun आएगा ये हमें सब plural आएगा ये आपको याद रखना है तो मैं आपको एक बार और बता देता हूं जब end से जुड़े दो जो है singular noun और दोनों से पहले each or every दिया हो ये फिर ना दिया हो और दोनों जो noun है जो दोनों noun है ये अलग-अलग gender के हो जैसे ये दिया है masculine और ये दिया है feminine तो आपको जो आगे बरव आएगी ये भी plural आएगी और जो आगे pronoun आएगा ये भी plural आएगा अगर ये दोनों सेम जेंडर के होते अगर जो यहाँ पे दिया है man और woman तो यहाँ पे अगर दोनों सेम जेंडर के होते मतलब जो है पुरुस पुरुस होते तो आपको जो आगे बरव लगानी है ये singular लगानी है और आगे जो भी pronoun लगाना है यह भी singular लगाना है यहाँ पे अलग-अलग gender दिया है तो यहाँ पे जो आपको लगाना है आगे बर्ब और जो pronoun यह हमेशा आपको plural लगाना है तो इसका जो है d option correct हो जाएगा अगला जो question है question number 6 हरीश और मुकेश में withdraw blank name तो आप लोग इसमें सोच लिजी इसका right option क्या होगा तो मैं आपको बता दूँ इसका right option जो हो जाएगा option इसका c correct हो जाएगा option c correct क्यों होगा तो मैं आपको बता दूँ जब दो या दो से अधिक singular nouns को और या फिर either or या फिर neither जो है nor दोरा जोड़ दिया जाए तो आपको जो pronoun है यह हमेशा आपको singular use करना है अगर यहाँ पे जो है आपको पता ना चले कि यह boys हैं या girls हैं तो आपको हमेशा जो है boys मान के इसको जो है आगे solve करना है तो यहाँ पे जो है boys यहाँ पे दिया है नाम दिया है तो यहाँ पे जो है सीधा सीधा आपको दिख रहा है कि यह masculine है तो यहाँ पे masculine के according यहाँ पे हिज आ जाएग अगर यहां पर आपको पता ना चलता कि यह masculine है यह feminine gender है तो आपको जो है masculine मानके जो है आपको solve करना है तो इसका जो है C option correct हो जाएगा अगला जो question है कुछ नमस 7 नाइदर नेहा नौर एकता can do blank work तो इसमें आपको जो है सीधा सीधा लग रहा है नेहा और एकता यह जो दोनो लड़की है तो यह जो है feminine है तो आपको जो आगे solve करना है आगे जो भी आएगा जो pronoun आएगा यह हमेशा जो है यह आएगा हर तो यहाँ पे हर क्यों आएगा मैंने आपको बताया जब दो या दो से आधिक singular nouns को और से या फिर neither nor या फिर either और से जोड़ा जाता है तो आपक जो sentence में दिया है जैसे नेहा और एकता दिया है तो यह जो है feminine है तो इसके according यहाँ पर जो है यहाँ पर पता चल रहा है हमें direct कि यहाँ पर जो भी है यह महला है मतलव जो है feminine है तो यहाँ पर जो है महला के according मतलव जो है girls के according हर यूज़ करेंगे तो यहाँ पर जो है इसका प्लेड ब्लेंक रॉल वेल तो आप लोग इसमें सोच लिजी इसका राइट उप्सन क्या होगा तो यहां पर मैंने बताया आपको जब सेंटेंस जब दो या दो से अधिक सिंगुलर नाउंस को और आइदर और या फिर नाइदर नौर से जोड़ा जाता है तो आपको जो भी प्रोणाउन यूजगरणा है यह सिंगुलर यूजगरणा है तो यहां पर फोंदा जो है अक्मत्लब लड़ग्यों के नाम है तो यहां पर जो है इसको अमैंने feminine के according आपको जो है इसमें हर इसका correct हो जाएगा अगला जो question है question number 9 both Mahesh and Gotham are brave boys blank frightened the bear आप लोग इसमें सोच लिए जिसका right option क्या होगा तो इसका question number 9 का right option जो हो जाएगा option इसका जो है B option correct हो जाएगा option B correct क्यों होगा यहाँ पे both Mahesh और Gotham की बात हो रही है आपको यह पता होना चाहिए जब दो या दो से अधिक singular nouns को ends से जोड़ा जाता है और जो है दोनों अलग-अलग बैक्ती या फिर बस्तू का जो है बस्तू को दरसाते हैं तो आपको जो भी pronoun use करना है यह आपको plural करना है तो यह आपका इसका जो है यहाँ पे जो है इसका B option correct हो जाएगा यहाँ पे दो से अधिक दो लोगों की बात हो रही है तो दो लोगों के लिए यहाँ पे जो है plural का use होगा यहाँ पे जो है दे इसका correct हो जाएगा यहाँ पे महेश तो आप लोग इसमें सोच लेजिए इसका right option क्या होगा तो आप लोग यह ची याद रखें जब दो या दो से अधिक जो है singular nouns को end से जोड़ा जाए और जो है सबसे अलग-अलग व्यक्ति का जो बोध होता है जैसे लता, सरिता, गोरी यह जो है तीनों लड़कियां अलग-अ तो यहाँ पर जो भी आगे pronoun आएगा तो यह अमेशा plural आएगा तो यहाँ पर जो इसका right option जो हो जाएगा option इसका d correct हो जाएगा अगला जो question है question number 11 the merchant and salesman bent to meet blank boss तो आप लोग इसमें सोच लिजिए इसका right option क्या होगा तो इसका right option जो हो जाएगा option A हो जाएगा option A क्यों होगा तो मैं आपको यह बता दूँ जब दो या दो से अधिक जब दो या दो से अधिक जो है singular nouns को end से जोड़ा जाता है और दोनों से जो है दोनों ज यह हमेशा singular करना है तो आपको यह मत बता दूँ जब end से जोड़े जब दो singular nouns को जो है आपको जो है मिल जाते हैं और दोनों से जो है एक ही व्यक्ति का बोद होता है या फिर एक ही बस्तू का बोद होता है तो आपको हमेशा जो भी pronoun use करना है यह आपको singular करना है तो इसका जो है यह option correct हो जाएगा तो आपको मैं बता दूँ आपको यह कैसे पैचाना है कि यहां पर एक ही व्यक्ति की बात हो रही है फिर दो अलग अलग व्यक्तियों की बात हो रही है तो आपको मैं बता दूँ जब end से जुड़े दो singular noun जो है दोनों से पहले अगर article दा दिया है तो आपको जो है अलग अलग व्यक्तियों को मिलेंगे अगर एक से पहले दा दिया है और दूसरे से पहले दा नहीं दिया है तो वहाँ पे जो है एक ही व्यक्ति की बात हो रही है जब एक ही व्यक्ति की बात हो रही है तो आपको जो है हमेशा आपको pronoun singular use करना है अगर यहा यहां पर एक ही ब्यक्ति का जो है एक ही ब्यक्ति को दर्शा रहा है sentence तो यह आप याद रखें अगला जो कुछन है कुछ नमर 12 अकाउंटेंट एंड केशियर बोज अबॉर्ड इड़ फॉर ब्लेंक सर्विसिज तो आप लोग इसमें सोच लीजिए इसका right option क्या होगा तो यहां पर इसका right option जो हो जाएगा option इसका जो है डी correct हो जाएगा option डी correct क्यों होगा तो मैंने आपको बताया जब दो या दो से अधिक singular nouns को end से जोड़ा जाए परंतु वे एक ही ब्यक्ति का जो है दर्साएं एक ही बस्तू को दर्साएं या फिर एक ही ब्यक्ति को जब आपको यह confusion हो कि वह masculine है feminine है तो आपको हमेसा उसको जो है masculine मानके solve करना हे यह आपको याद रखना है यहाँ पर जो है एक से पहले अर्टिकल दा दिया है दूसरे से पहले article दा नहीं दिया है तो यहाँ पर एक ही ब्यक्ति की बाद हो रही है तो एक ही ब्यक्ति की बात his use करेंगे क्योंकि sentence में confusion है कि ये masculine है feminine है जब आपको ये पता ना हो कि ये masculine है feminine है तो आपको जो है masculine मानके solve करना है अगला जो कुछन है कुछनमा 13 neither siam nor rena have completed blank work तो आप लोग इसमें सोच लिए जिसका right option क्या होगा तो इसका right option जो हो जाएगा option इसका जो है option b correct हो जाएगा तो मैं आपको ये बता दूँ जब sentence जो है और या फिर neither nor या फिर जो है either or से जोड़ा है और दोनों में जो है जब और से या नोर से जो जोड़ा होगा तो यहाँ पे जो है दो subject होंगे जो singular होंगे और दोनों जब अलग-अलग gender हों जैसे एक पुरुस दिया है और दूसरा महिला दिया है तो आपको जो है दोनों अलग-अलग जैसे masculine एक हो और दूसरा जो है ये feminine हो तो आगे जो भी बर्व आएगी ये plural आएगी और आगे जो भी pronoun आएगा ये भी plural आएगा तो ये आपको याद रखना है जब दो अलग-अलग gender आपको मिल जाते हैं जैसे श्याम और रीना दिया है तो आपको हमेशा आगे जो भी बर्व यूज करने है ये हमेशा plural करने है जैसे इसमें हैब दिया है और आगे जो भी pronoun आएगा ये भी plural आएगा अगर यहाँ पर रीना की जगे यहाँ पर राम होता तो आगे जो भी बर्व आथी ये राम की according यहाँ पर singular हो जाती और जो भी आगे pronoun आता ये भी singular आता राम की according तो ये आप याद रखें जब आगे आपको जो है दो अलग अलग जो gender मिल जाते है masculine और feminine तो आगे जो भी बर्व आएगी plural आएगी pronoun भी plural आएगा अगर रीना की जगे हम राम कर देते हैं तो आपको जो बर्व लगानी है ये has लगानी थी और यहां पे जो भी pronoun आएगा ये his आएगा राम की according तो ये दोनों आपको पता होना चाहिए तो इसका जो है यहां पे जो है इसका बी option करेक्ट हो जाएगा क्योंकि यहां पे अलग अलग जेंडर दिये हैं तो यहां पे pronoun जो आएगा ये plural आएगा अगला जो कुशन है कुशन नमर 14 तो आप लोग इसमें सोच लिए जिसका right option क्या होगा तो कुशन नमर 14 का right option जो हो जाएगा option इसका जो है बी correct हो जाएगा option बी correct क्यों होगा आप ये चीज़ याद रखें वह pronoun जो collective noun को दरसा है तो pronoun जो भी use होगा ये हमेशा singular होगा यहां पे जो है यहां पे singular use हुआ है क्योंकि यहां पे बर भी singular आई है तो यहां पे जो है यहां पे जो भी आगे pronoun आएगा ये भी singular आएगा यहाँ पे जो है collective noun को भी दर्सा रहा है यह jury तो यहाँ पे जो है it's इसका correct हो जाएगा अगला जो question है question number 15 जो है the class should respect blink monitor तो इसमें जो है आपको मैं बता दूँ वह pronoun जो collective noun को दर्सा आता है तो हमेशा जो भी आगे pronoun आता है singular आता है तो यहाँ पे जो है it's इसका correct हो जाए क्योंकि monitor इसमें monitor एक ही है और यहाँ पे जो decision ले रहे थे जो jury decision ले रही थी jury जो है अपने आप में collective noun है तो इसके बाद जो भी यहाँ पे जो बर्व आई यह singular आई तो यहाँ पे जो decision है क्योंकि एक लिया गया है decision जो है सबकी जो है जो jury है उसका decision एक है तो उसके लिए हमेशा आप singular यूज़ करेंगे तो इसका जो है बी option correct हो जाएगा अगला जो question है जो 16 है the jury were divided in blank opinion तो यहाँ पे जो है divided हो रहा है मतलब जो jury है यह divide हो रही है अलग-अलग opinion में तो यहाँ पे जो है अलग-अलग opinion के लिए यहाँ पे जो है आपको जो है their use करना है क्योंकि यहाँ पे मैं बता दूँ आपको यहाँ जो jury है यह वर divided मतलब अलग-अलग opinion में मतलब जब एक से अधिक opinion आपको मिल जाते हैं तो आगे जो भी pronoun आएगा यह जो है अलग-अलग opinion मतलब दे रही है तो अलग-अलग opinion के लिए यहाँ पे their use करेंगे तो इसका जो है be option correct हो जाएगा अगला जो question नमा 18 जो है यह है शीला and blank are best friends तो आप लोग इसमें सोच लिजिए सका right option क्या होगा तो आप यह चीज़ याद रखें जब किसी pronoun को किसी noun जब किसी noun यह फिर दूसरे pronoun से जोड़ा जाता है तो आपको जो है बे एक ही case में use होते हैं तो यहाँ पे शीला दिया ह तो यहाँ पे जो similar form में मतलब जो subjective case में है तो यह आई है तो यहाँ पे आई इसका correct हो जाएगा यह चीज़ आप याद रखें जब किसी pronoun को किसी noun या फिर दूसरे pronoun से जोड़ा जाता है तो बे जो है एक ही case में use होते हैं तो यहाँ पे शीला जो है यह subjective मतलब subjective रूप में है तो यहाँ पे जो भी आएगा यह subjective case में आएगा तो यहाँ पे जो तो यह तो सारे गलत हो जाएंगे तो यहाँ पे जो है केबल एक दिया है जो की D option में है अगला जो कुछ ना कुछ नमर 19 जो दिया है Mohan and blank went to see the gateway of India तो इसमें आप लोग सोच लिज़ इसका right option क्या होग तो आपको मैं बता चुका हूँ जब किसी pronoun को किसी noun यह फिर दूसरे pronoun से जोड़ा जाता है तो वो जो है एक ही case में use होते हैं तो यहाँ पे Mohan subjective case तो यहाँ पे subjective case जो है केबल आई दिया है और बाकी यह तीनों जो है गलत है तो इसका जो है A option correct हो जाएगा friends अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को like and इसे जरुकिया करें अगला जो question है question number 20 he loves you more than blank तो आप लोग इसमें socially जिसका right option क्या होगा तो आपको यह चीज़िए याद रखना है जो then जो की then और जो then or as जो conjunction है then or as conjunction है इनके बाद हमेशा जो भी pronoun आएगा वो ह सुरुआत में subject दिया है सुरुआत में जो भी subject दिया है यह आपको जो है subjective case में मिल रहा है तो आगे जो भी आपको then के बाद या फिर as के बाद जो भी conjunction है as और they इसके बाद भी आएगा pronoun यह भी subjective case में आएगा तो यहाँ पे जो है इसका be option correct हो जाएगा क्योंकि सुरुआत में जो है subjective case ही दिया था तो आगे भी then के बाद और फिर as के बाद जो भी आएगा यह subjective case में आएगा तो यहाँ पे जो है इसका I correct हो जाएगा अगला जो question है question number 21 रोहित is as tall as blank आप लोग इसमें सोच लिजे इसमें जो as दिया है यह जो है conjunction है और इसके बाद pronoun वही case उसी case मे use होगा जो सुरुवात में subject दिया है तो subject यहाँ पे रोहित दिया है जो की subjective case है तो यहाँ पे जो भी आगे pronoun use होगा वो भी subjective case में होगा तो यहाँ पे जो है I is का correct हो जाएगा अगला जो question है question 22 जो दिया है यह दिया है a good student brings blank books to the class तो इसमें आप लोग सोच लिजे इसका right option क्या होगा जब आपको यह confusion हो कि वो मतलब masculine है feminine है जैसे मैं आपको बता दूँ जो student, person, doctor, advocate, member, scientist, etc आपको जो है nouns मिल जाएं तो हमेशा आपको जो भी आगे use करेंगे मतलब जो भी pronoun use करेंगे यह masculine ही use करेंगे तो masculine की according यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे his is का correct हो जाएगा जब आपको यह confusion हो कि वो masculine है यह feminine है तो आपको हमेशा जो है आपको masculine मान के उसको solve करना है यदी आपको contest से यह expressed हो जाए कि मतलब जो person है, यह girl है या फिर woman है तो आपको feminine pronounce यहाँ पे जो है पता ही नहीं चल रहा है कि यह masculine है feminine है तो आपको masculine मान के solve करना है तो इसका c option correct हो जाएगा अगला जो कुछन है कुछ नमर 23 जो है ब्लेंक इस फाइप ओक लॉक तो आपको यह ची याद रखनी है जब सेंटेंस में आपको जो है नेचुरल इंसीडेंट जो प्राकरति घटना होती है जैसे सीजन वेदर अर्थक्विक यह फिर टाइम डे यह फिर दिन यह फ इट यूज करेंगे तो यहाँ पर जो है इसका डी ऑप्सन करेक्ट हो जाएगा अगला जो कुछ नमर 24 ब्लेंक इजा चेर तो आप लोग इसमें सोच लिए इसका राइट अप्सन क्या होगा तो आप यह ची याद रखें जो निर्जी बस्तुओं होती है निर्जी इसके लिए भी जो है पैन जो है अपने आप में निर्जीब है इसके लिए भी हमने इट यूज किया है और छोटे छोटे जो जानवर होते हैं जैसे मैं एक्जामपल आपको देता हूँ इट इजा डॉग तो छोटे छोटे जो जानवर होते हैं उनके लिए भी हम इट करेंगे तो यह आप याद रखें और जो निर्जी बस्तू होती हैं उनके लिए भी हम इट यूज़ करेंगे और जो प्राकरति घटना होती हैं जो नेचुरल इंसिदेंट होती हैं जैसे सीजन वैदर एर्थकुइक टाइम डे यर को बतलाने के लिए भी जो है इट का यूज़ करेंगे तो यह आप याद रखें अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड इसे जरुक्या करें आगले जो कुशन है कुशन हो 25 it is blank who have taught you तो आप लोग इसमें socially is correct option क्या होगा तो आपको यह चीज़ याद रखनी है जब शुरुआत में it is दिया है तो इसके बाद जो भी आएगा यह subjective case में pronoun आएगा तो इसमें जो है इसका subjective case के बल डी option में दिया है तो इसका जो है डी option correct हो जाएगा और यहापे जो है I के according ही यहाँ में जो है यहाँ पे आपको have देखनी को मिला है तो यह relative pronoun जो होते हैं जैसे who, which, that जो होते हैं इन से just पहले जो भी pronoun होता है उसके according आपको जो है बर्ब लगानी होती है तो यहाँ पे जो है I इसका correct हो जाएगा और यहाँ पे हमेशा आपको subjective case में pronoun लगाना ह तो इसका जो है D option correct हो जाएगा अगला जो question है question number 26 जो है the child was playing with blank toys इसमें आप लोग सोच लिए इसका right option क्या होगा तो यह चीज आप याद रखें जब छोटे छोटे बच्चे जो small children होते हैं या फिर babies होते हैं तो जिसके link का मतलब जिसके gender का जानकारी ना हो तो आपको हमे हमेशा it आपको use करना है तो यहाँ पर it के लिए यहाँ पर जो है it's इसका correct हो जाएगा आप यह चीज याद रखें छोटे छोटे जो babies होते हैं या फिर small children या फिर babies के लिए हमेशा आपको जब आपको यह gender पता ना हो कि यह जो है masculine है या feminine है तो आपको हमेशा जो है it use करन तो इसमें आप लोग सोच लिए इसका right option क्या होगा तो मैंने आपको बताया था जब आपको small children या फिर babies आपको मिल जाते हैं और उसमें आपको gender की जानकारी नहीं होती है तो आपको जो pronoun use करना है यह हमेशा आपको it use करना है तो यहाँ पर जो है it इसका correct हो जाएगा option इस blank कॉमा करके दिया है फिर blank and free blank will leave for Bombay tonight तो इसमें आप लोग सोच लिए इसका right option क्या होगा तो इसका right option जो हो जाएगा option इसका see correct हो जाएगा आपको यह चीर याद रखनी है जब आपको first person second person और third person जो है आपको जो मिल जाते हैं एक साथ तो आपको हमेशा जो करना है यह कर यह करना है यह तो इसके बाद third person फिर उसके बाद first person यहाँ पर जाएगा तो इसका जो है c option correct हो जाएगा अगला जो question है question number 29 जो है blank comma करके दिया है फिर blank and blank have to help her तो इसमें आप लोग सोच लिए जिसका right option क्या होगा तो इसका right option जो हो जाएगा option इसका जो है c correct हो जाएगा मैंने आपको बताया जब sentence में आपको first person second person और third person आपको जो है pronoun एक साथ यूज हो तो आपको जो करना है य third person फिर first person तो second person यू फिर उसके वाद third person ही और फिर first person आई यहाँ पे जो है इसका c option correct हो जाएगा अगला जो question है question number 30 जो है आइदर कमला और गिरिजा forgot to take blank purse तो आपको मैंने बताया जब sentence में आपको जो है same gender मिल जाता है जैसे दोनों जो है यह feminine है दोनों जो है यह feminine है तो आपको जब same gender मिल जाता है तो आगे जो भी pronoun आएगा यह हमेशा आपको singular pronoun use करना है तो यहाँ पे जो है यह कमला और जो गिरिजा है यह दोनों जो है एक मतलब girls के नाम है तो यहाँ पे girls के लिए यहाँ पे जो है इसको feminine के लिए हमेशा आपको यहाँ पे हर use करना है मतलब singular अगर यहाँ पे गिरिजा की जगए कोई दूसरा नाम होता जैसे मुकेश यह फिर अलग-अलग जैसे यहाँ पे जो है masculine होता यहाँ पे feminine होता जब आपको कमला की जगए कुछ भी दूसरा नाम मिल जाता आपको जो की boys का होता जब आपको अलग-अलग gender मिल जाते जैसे feminine और masculine तो आगे जो भी pronoun आता यह हमेशा plural आता यह आपको याद रखना है जब आपको same gender मिल जाते हैं जैसे कमला और गिरिजा same gender है तो मतलब आगे जो भी pronoun आएगा यह singular आएगा अगर अलग-अलग gender मिलते है masculine और feminine मतलब boys और girls मिलते हैं तो आगे हमेशा आपको जो है pronoun यह आपको plural use करना है तो यहाँ पर जो है मैंने आपको part 1 में जो है मैंने आपको 30 question करवाए हैं अब आपको part 2 भी आपको जल्द ही मिल जाएगा friends अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like and से जरू क्या करें अगर चैनल पे पहले आप विजिट कियें चैनल जरू सब्सक्राइब करें और इसका जो PDF है आपको टेलेग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा तो टेलेग्राम का जो लिंक है वो वीडियो को description में है तो आप सभी लोग जो है टेलेग्राम को जोइन कर लिजिए तो मिलते हैं न्यू वीडियो में तब तक के लिए जैहिन वन्दे मात्राम